हेलो एब्रिवान गुड आफ्टर नोन कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बढ़िया होंगे मैं भी ठीक हो लो जी यहाँ पे अभी टाइम हो रहा है साड़े बारा का और मेरा यहाँ पे ब्लॉग जब चुरू हो गया है और यहां पर खाना वाना सब का हो चुका था तो बारिष की दिन हैं बारिश का मोसम ता आज दो दिन से दो दिन से चल रह zaw घॉल ही तो फ्यर्ड मैंने सोचे कि मैं यहां पाफट अधा हाथ हो ना दूप भी निकल रही है बीच बीच में बादल भी चाहरे हैं तो मैंने फिर क्या किया कि कपड़े फोल्ड करके यहां पर बैडशीट जो है बू मैंने साफ की और मैंने कल ही पहले दूसरी बैडशीट डाली ती गरम वाली तो माबयाना ऊपर टॉयलेट कर दिया फिर मुझे उसको निकालना पड़ा रात को ही मैंने यहां पर चेंज कर दी थी बैडशीट तो यहां सुबह अभी मैं दोपहर के बारा बज रहे थे बारा बज के अभी पंद्रा मिन्टों हो रहे थे तो मैंने अपना जो है कपड़े फोल्ड करना शुरू कर दिये तो फिर मैं आगी और यह अलग लग क्यों पहनी है इनके साथ का एक एक जोड़ा जो है ना वहारी जो गलहरी होती है ना चूहा गलहरी वह दिवार के उपर से कल लेके चली गई है एक एक दोनों की सॉक्स मुझे मिलनी रही है तो वही लेके गई हो तो यहां पर देखिए ताई जी आगे थ दिख रहा है और एक जो सिल्वर कलर का है यह भी चूला ही है तो दोनों हम शायद रख ले और देखिए ताई जी हमारे यह तो यह हमारे लिए चूले वहां से लेकिया थे तो यहां पर दूप अच्छी खासे निकल गई थी तो यहां पर जो बना रहे थे जो फोल्डिंग मंजा होता है ना बो वाला तो फोल्डिंग मंजे जी हमारे गर में ऐसे पड़ा हुआ था तो हमने सोचा कि इसे बनवा लेते हैं अभी जैसे गर्मी आएंगी ना तो काफी ज़्यादा सकत जरूरत पढ़ने वाली है मंजों की तो यहां पे चार पाई को कर दिया है अभी बना दिया है तो एक और भी बनाएंगे अभी पहले यह वाली कंप्लीट कर दें तो फ्रेंट्स फिर मैं सब के लिए लेके आगी थी चाहे चाहे देने के बाद मुझे जाना है मावय को लेकर थोड़ा सा इसको गूमाने के लिए बचे गर पे बैठे बैठे बोर हो जाते ह है ना तो इसलिए आज मैं इसको लेके जा रही हूं तलाव में तो बस जैसे ही हमारा काम ख़तम हुआ मैं लेकर आगी थी मावय को तलाव में और यहां पर देखिये तलाव के अंदर ना बहुत ही बड़ी-बड़ी मचली होती है मतलब एक एजी की दोग एजी की इतनी बीज है वो कि अभी ऊपर नहीं आते हैं दिखते भी नहीं है तो कैसा लगा तलाब हमारे गाउं का कुमेंट में जरू बताएगा तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम जा रहें गर पे ये देखिए मेरी स्कूटी यहां पे लगी थी हम आये थे यहां पे आटा डालने के लिए मै मैंने सोचा कि यहां पे मिर्ची और भेंगन के पोदी है थोड़ी ए बहुत प्नीरी गरला थी तो मैंने सोचा कि यहां पर जगे बनाई भी तो चलिए बहुत ही ज़्यां कес निकाल लीती हूं ь So many fish already क्योंकि फिश निकाल ले गई थी आभी बीज डाला है चोटे चोटे बीज था तो जैसे बड़ा होगा ना तो नेक्स टाइप लेकर जाएंगे वहां से निकालते हैं खाने के लिए जिसको भी चाहिए होती है वहां से ले लेते हैं तो हमारे गर में फिश खाता कोई नहीं है माबया गोलते है कि मंध। मैंने फिश खानी है मैंने फिश खानी है और शट बीडियो में दिखती थीमा ओन कासे लिए नो मेंने आज कि आटा डालके आते हैं साथ में और साथ मैं माबया को थज़़ा सा फिश के दर्षन करवा देगे तो फिश पिश मेली नी और तो कोई बात नहीं जब नेक्स टाइम बड़ी हो जाएंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी सबको तो चलिए अभी में फटा फट से अपना गास काट लेती हूं काटना तो काटना हो तो काट भी सकते हैं लेकिन निकालने में ही बैटर रहेगा क्योंकि इसकी जड़े हैं जमीन से निकलेंगी तो भी जाके दुबारा जो गास है नहीं होगेगा तो चलिए यहां पर मैं लगाओंगी मिर्ची और साथ में किसके पोदे बैंगन के पोदे तो चलिए फिर ब्लॉग को आगे कांटिन्यू करते हैं ब्लॉग पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेर जर काम खतम हुआ है और बस आज का काम जो है यह वाला ही है और थोड़ी बहुत उस तरफ भी मैं क्यारी बना रही हूं जो कि मैं प्यास की पनीरी लगाने वाली हूं तो पहले इसको ही जंदी से अपना इसका गास निकालते हैं और फिर जो बरतन पड़े हैं मेरे वैसे सुब के काम नहीं होता है तो शर्दी लगती है फिर हाथों को तो बरतन का क्या है बरतन बाद में साफ हो जाएंगी तो चली अभी पहले ये वाला काम का खतम करूंगी फिर मैं बरतन खतम करूंगी तो चली फिर चलते हैं तो यहां पर देखिए अभी मैंने जो है गास निकालना शुरू कर दिया है और गास इतना ज्यादा बहुती ज्यादा गास हो गया जमीन की जड़ें अंदर चली गए है जो गास है और मेरे को निकालने में इतनी दिक्कत वह रही थी अगर मैंसे किसी के साथ मिट्टी को तो यह बिल्कुल भी नहीं निकले तो यह हाथों से निकल रही थी मसल मसल के मिटी को मैं चांट रही थी तब जाके निकल रही थी और ये जो दिखरी है आपको ये गाजर है मैं ने ऐसे लगा दी थी तो देखी आची חासी होगे एक केजी दो केजी तक गाजर निकल जाई यहां से और इतनी बड़ी वेडी मैं कुछ xt भी किया है कोई खाद नहीं दिया था कुछ भी नहीं किया जैसे लगी है मुली के साथ लगई थी ऐसे ही लगी रही है मैंने कुछ भी किय नहीं के जो बाता हुए ञगर तो इसके साथ फसल को बिक्षेरा जाता है अब हमारे काम इतना जाद आता नहीं के लिए मारे गर में और एक मेंने के लिए को भी ले रखा भी ले रखा ये तो मैं वी इस से यजह युँआmist भी जो आप मूटी मोटी मिट्टी को रडी को मैंने अच्छे से देख्यें मुद्टी फोरे क्यारी बना करें रडी कर दी है और में याको खाद नहीं को भाद के दोन कि इसको अभध में नहीं थे तब तक मुझे यह वाले पोदे रड़ी करने हैं ताकि खाने के लिए हो जाएंगे अब मुझे अपने घर के पनीरी लगानी है वेर्ची की अब यह सबी दिरे सब कौाम करूंगी दिखे कितनी ज्यादा पिछे जो मेरे गास दिख रही है आभी सब गास खाड़ूंगी मैं दिरे दिरे करके और यह मेरे पोदे ना हस्वें जी बोल रहे थे कि रहने तो अभी यह चलेंगे नहीं तीन दिन हो गया था इनको रखे हुए टाइम नहीं मिल रहा था फ्रेंच की मैं लगा दू तो ऐसे ऐसे पोदे यह अभी लगा दिये ना मिने मिट्टी में तो अभी इनकी अंदर जान आ जाएगी तो थोड़ थोड़ा इनको पानी देने की भी जरूर के खुदी जाते नहीं मैं पास तो नहीं जाते हैं दूर जानने का कि लुगू जाते हैं तो फिर पास मैंने सोचे कि क्योंटला अब है मैं अपने देवर जी य हैं मेरे बाई जी उनको मैंने फोन किया और उन्होंने मेरा ये काम Hate और अच्छे है लगी रही काम करने में और काफी जादा टाइम लग गया था मुझे गंटा तो लगी गया था यहां पर तीन बजने वाले थे तो मतलब मैं एक मिंट भी बैठी नहीं थी मुझे वीडियो एडिट करनी थी लेकिन टाइम नी मिल रहा था तो फ्रेंट से यहां पर देखिए पोदेवगरा लग च करते हैं मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए बाबाए